Hello everyone, welcome to Study Tube. NCERT series आपका समाप्त हो चुका है। एनसीईआरटी सीरीज ये आपका समाप्त हो चुका है। लास्ट चैप्टर कौन सा है? चैप्टर नंबर 42, natural resources, प्राकृतिक संसाधन। ये लास्ट चैप्टर है एनसीईआरटी सीरीज के अंदर और इसके साथ इस चैप्टर को मैंने समाप्त कर दिया है। मैंने आपसे कहा था ऊर्जा के स्रोत, हम बीमार क्यों पड़ते हैं, पारिस्थितिक तंत्र और उसके बाद प्राकृतिक संसाधन। इन सारे चैप्टर्स के जो pdf होंगे वो आपको फ्री में दिए जाएंगे और मैंने इन सारे चैप्टर्स के जो pdf है टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिए हैं। जिनको भी डाउनलोड करना है वो डाउनलोड कर लो, क्योंकि 20 तारीख के बाद ये सारे pdf जो हैं आपको टेलीग्राम चैनल पर नहीं मिलेंगे और ये सारे हो चुके रहेंगे पेड। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा कमेंट बॉक्स में, सबसे ऊपर मैंने पिन कर दिया है। आप उस लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो और इस pdf को डाउनलोड कर सकते हो। आज 9 जुलाई है तो 9 जुलाई का पोस्ट देखना, ठीक है, 9 जुलाई का पोस्ट देखना, आपको ये सारे pdf मिल जाएंगे। 20 तारीख के बाद अगर आप इसको ढूंढते हैं तो ये सारे चैप्टर्स के pdf नहीं मिलेंगे, ये सारे पेड हो चुके रहेंगे और तब मिलेगा आपको जो ई बुक स्टोर का वेबसाइट है उस पर, तब आपको वहाँ से बाई करना होगा। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है, क्योंकि अगर मैं इसको पोस्ट में डालता, कम्युनिटी पोस्ट में, यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट में, तो सारे स्टूडेंट के पास जानकारी ये पहुँच नहीं पाती है। इसीलिए मैंने वीडियो के माध्यम से सोचा कि आपको बता दूँ। उसके बाद क्लास नाइन्थ के अंदर, क्लास नाइन्थ के अंदर जो चैप्टर नंबर 15 था, ठीक है, साइंस के अंदर चैप्टर नंबर 15, चैप्टर का नाम क्या है? इंप्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज, खाद्य संसाधनों में सुधार। इनमें दो पार्ट्स पढ़ने हैं, एक तो क्रॉप्स के बारे में और दूसरा है एनिमल हस्बेंड्री के बारे में, यानी कि पशुपालन के बारे में। तो क्रॉप्स के बारे में जो भी जानकारी है उसमें, उसको लेकर के मैंने पीपीटी बनाए थे, ठीक है, उस पीपीटी को मैंने अपलोड कर दिया टेलीग्राम चैनल पर। उसके बाद जो एनिमल हस्बेंड्री है, इसका मेरे पास पीपीटी नहीं था क्योंकि मैंने बनाया नहीं था, तो सोचा चलो जल्दी से मैं की पॉइंट्स बना देता हूँ, की पॉइंट्स में लिख देता हूँ। तो एनिमल हस्बेंड्री, पशुपालन से संबंधित जितने महत्वपूर्ण बिंदु हैं मैंने उसको एक साथ कर दिया है और ये मैंने आपको प्रोवाइड करवा दिया है pdf के रूप में। ये दोनों मैंने आपको इसलिए दिए हैं क्योंकि मैंने आपसे कहा था पोस्ट के जरिए कि मैंने इसमें 60 सवाल लिखे थे इस चैप्टर के अंदर। 60 सवाल मैंने हिंदी में लिखे, उसके बाद अंग्रेजी में, तो टोटल 120 हो गए। इतने सारे टाइपिंग के बाद हुआ ये होता है ना कि अगर आप वर्ड जो है, माइक्रोसॉफ्ट का वर्ड जो है, अगर आप यूज करते होंगे तो आपको पता होगा, जब हम उसको कट करते हैं हमसे पूछा जाता है क्या आप इसको जो आपने सेव किए हैं, जो भी आपने काम किया है, क्या आप उसको सेव करना चाहते हैं या फिर नहीं। मैंने गलती से नहीं पे क्लिक कर दिया और ये सारे जो मैंने मेहनत किए थे सारे बेकार चले गए। तो इसके बाद मुझे दोबारा मन नहीं किया कि वापस से मैं इन सारे सवालों को फिर से लिखूं, तो मैंने सोचा चलो जो मैंने पीपीटी बनाए हैं वो मैं आपको प्रोवाइड करवा देता हूँ, तो वो मैंने आपको दे दिया। उसके बाद सोचा चलो पशुपालन के ऊपर मैं जो भी महत्वपूर्ण बिंदु है उसको भी मैं लिख देता हूँ, तो जल्दी से मैंने लिख करके उसको भी डाल दिया, क्योंकि कुछ के एग्जाम है 10 तारीख को, तो मैंने जल्दी से डाल दिया।
तो ये चैप्टर जो है चैप्टर नंबर 15 बहुत आसान चैप्टर है, बहुत आसान चैप्टर है। आपको ये पीपीटी देखने हैं, याद करने हैं, इसमें जो लिखे हैं, जो की पॉइंट्स हैं उनको भी याद करने हैं, और एक बार इस चैप्टर को पढ़ लेना, आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। अगर इस चैप्टर से सवाल आएंगे तो आपसे नहीं छूटेगा, अगर आप इतना कर लेते हो। इस पीपीटी को देखो, इस की पॉइंट्स को देखो और इस चैप्टर को एक बार पढ़ लो। इस चैप्टर से अगर सवाल आया आपके एग्जाम में तो आपसे सवाल नहीं छूटेगा। तो ये टेलीग्राम चैनल का लिंक है, ठीक है, ये टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप इस लिंक के माध्यम से ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम चैनल को और डाउनलोड कर सकते हो। ये जो है ना, ये आपको मिल जाएगा 8 जुलाई के पोस्ट में, 8 जुलाई वाला देखना, उसमें ये मिल जाएगा आपको। अब आप में से जो ये बोलते हैं, आप में से जो भी स्टूडेंट्स ये बोलते हैं कि ये सारे pdf जो है ये सारे भी आप फ्री में दे दो, आप टेलीग्राम चैनल के ऊपर सारे फ्री में डाल दो, तो मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, इनमें से कोई भी pdf जो मैंने इससे पहले अपलोड किए हैं वो मैं आपको फ्री में नहीं दे सकता। इनके लिए जिनको भी लेना है उनको पे करना ही होगा। ये ई बुक स्टोर है, ठीक है, ये ई बुक स्टोर है, यहाँ से आप पे करके इन सारे pdf को बाई कर सकते हैं। अब आप में से कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे, सारे नहीं बट कुछ ऐसे होते ही हैं जो गालियाँ देंगे कि ये तो ज्ञान की चीज़ें हैं, ये तो एजुकेशन की चीज़ें हैं, इनसे पढ़ करके तो हम लोग जॉब लेंगे, आप इनके पैसे कैसे ले सकते हो, आपको तो फ्री में देने चाहिए, और भर भर के गालियाँ देंगे कि सब बिजनेस कर रहा है, सब पैसे कमा रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। लेकिन आप ये मत भूलना कि जो आप आज पढ़ाई लिखाई कर रहे हो ना, वो इसीलिए कर रहे हो ताकि कल को जॉब लेकर के मैं पैसे कमाऊँ, इसलिए नहीं कर रहे हो ताकि जॉब लेकर के मैं फ्री में काम करूँगा, कोई पैसे नहीं लूँगा मैं। देखिए, पैसों की ज़रूरत हर किसी को है, बिना पैसों का आप ज़िंदगी नहीं चला सकते हो। तो पैसा जो है हर किसी को चाहिए और हर किसी का अपना प्रोफेशन है। कोई पढ़ा करके कमाता है, कोई कहीं नौकरी करके कमाता है, सबकी अपनी अपनी चॉइस, सबका अपना अपना काम है, उस काम के जरिए वो पैसा कमाता है। आप ये नहीं बोल सकते हो कि आप अगर टीचर हो तो आप फ्री में दो, क्योंकि मैं यहाँ वीडियो बना रहा हूँ, जो कुछ भी मैं कर रहा हूँ इसमें मेरे भी पैसे खर्च होते हैं। ऐसा नहीं है कि पैसे नहीं खर्च होते हैं। जो आप जैसे NCERT सीरीज़ के अंदर जो आप पिक्चर्स देखते हो, जो आप फोटोज़ देखते हो ना, जो मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए फ़ोटोज़ लगाता हूँ, उसमें से बहुत सारे फ़ोटोज़ ऐसे होते हैं जो मैंने ख़रीदा होता है, 250 का, 300 का, 50 रुपये का, इवन 400-500 का मैंने एक फ़ोटो की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, एक पिक्चर, एक एक पिक्चर मैंने 50, 100, 150, 200, 300, 400, 500 तक का मैंने ख़रीदा हुआ है, सिर्फ इसीलिए ताकि मैं आपको सही से समझा सकूँ, क्योंकि ऐसे मैं नेट से कोई भी फ़ोटो डाउनलोड करके नहीं लगा सकता हूँ, उस पर कॉपीराइट का केस आ जाएगा, तो इसीलिए परचेज करने होते हैं। तो मैं भी पैसे खर्च करता हूँ, मैं भी बहुत मेहनत करता हूँ और मेरा यही काम है, तो मैं तो इसी से अर्न करूँगा ना। तो आप इस चीज़ को समझिए, ठीक है, आप कोई छोटे बच्चे नहीं हैं जो आप कुछ भी बोल देंगे। अब एक आखिरी चीज़, आप में से कुछ ये बोलते हैं कि NCERT सीरीज़ तो समाप्त हो चुका है, तो क्या इसके बाद वीडियोज़ नहीं आएंगे? देखिए, वीडियोज़ तो आएंगे ही, इस सीरीज़ के अंदर नहीं आएंगे, ठीक है, वीडियोज़ आएंगे बट इस सीरीज़ के अंदर नहीं। तो जिनको भी मेरी बातें अच्छी नहीं लगी उनको मैं सॉरी कहता हूँ, और जो मेरे बातों को समझ पाएँ, जो मुझे समझ रहे हैं, उनको मैं thanks कहता हूँ।